तो बच्चो आज की इस वीडियो में हम लो हमारे जो घरों में सर्किट्स होते हैं थोड़ा उसके संबंध में जानेंगे पार्ट वन में हम लो यह देखेंगे कि हमारे पास जो नॉर्मल हमारे पास सॉकेट्स होते हैं आपने देखे होंगे जो घरों में socket यूज करते हैं हम लो switchboard में लगे होते हैं उसमें आपने गौर किया होगा normally triple pin वाले होते हैं कुछ इस तरह से ठीक है ना ये इस तरह के triple pin sockets होते हैं और आप इसमें देख रहे हैं एक बड़ा दो छोटे ही एक बड़ा है तो पहले जानते हैं कि actually me fitting होती क्या है तो इसको समझने के क्लिए आप ऐसे समझो तो तीन अलग अलग धंग से इसको समझते हैं हो लो घरों की fitting में जो वायर आते हैं वो wiring कैसे होती है पहले तो ये पता होने जयゃए कि घरों में आती क्या है घरों में AC आती है alternating current कहते हैं इसको यह easily supply हो जाती है इसको supply करना है यह होता है heat loss इसमें बहुत कम होता है तो इस कारण से AC को ही supply किया जाता है बांकि तो आप AC की वीडियो में देखे और जानकरी इसकी ले लेंगे जो मैंने बना है तो फिलाल अब हम देखते हैं होता क्या है तो घरों में जो हमारे suppose कीजिए कि यह आपका कोई main pole है ठीक है यहाँ से wiring आई तो यह wiring में ऐसे समझना है इसको अलग-अलग color से बना लते है तो यह इस तरह के wire होते है एक यह से red wire हो गया ठीक है ना और एक में ने बनाया है यह black wire तो यह दो wire इस तरह से घरों में आते हैं तो अब समझना इसको क्या होगा जैसे माल लो थोड़ी दिर के लिए आपके घर में हमने कोई switchboard ही ले लिए ठीक है switchboard की ही हम बात करते है switchboard में अभी देखा होगा आपने यहां पर बड़ा सा hole होता है फिर यहां पर ऐसे ऐसे अलग से शोटे शोटे hole होते है तो normally ऐसे triple pin की बात होती है तो अब इसको समझते हैं यह होता क्या है देखो एक तो यह आपका red वाला wire अभी मैं बता रहा है इसको red से क्यों बना रहे है और एक यह black wire आया ठीक है अब क्या होँ कि सबोज कीजिए कि यह वाला wire आपका यहां connect हो गया और यह black वाला इसमें चला गया तो यह जो 3 pin होते हैं इस 3 pin की meaning क्या होती एक तो इसमें होता है live wire को इसको कहते है red वाले को live wire या इसको hot wire भी कहा जाता है और इसको कहते है neutral या ground wire इसको क्या कहते है neutral या ground wire फिर एक तीसरा और होता है इसमें ठीक है तो अभी 2 wire की बात ही अब घरों में जो हमारे पास electricity आती है तो normally live wire की meaning आपको ये बताई जाती है कि इस wire से current आती है और इस वाले से circuit पूरा करते है यहां को चले जाती है अब लेकिन हमारे घरों में जो AC आती है उसका क्या है वो एक बार इस direction में आती है ठीक और अगली बार वो इस direction में यानि कि एक देखा जाये तो एक बार ये current को लाने का काम कर रहा है एक बार ले जाने का काम कर रहा है तो meaning क्या है इसकी concept को जड़ा समझते हैं इसकी concept कुछ इस तरह की है कि जो grounded wire है ठीक इस grounded wire का मतलब क्या होता है कि ये always होता है zero voltage पर अर्थ के voltage पर इसको रखा जाता है तो लगबग लगबग ये माल ले आ जाता है कि ये zero voltage पर है ठीक और ये जो live wire है ये positive पर होता है तो एक बार positive पर जाएगा एक बार negative में ऐसे समझो आप एक बार ये plus 220 volt पर गया एक बार minus 220 volt पर गया मीनिंग क्या है इन दोनों की बीच का जो potential difference है वो always कितना रहा 220 volt तो ये मीनिंग होई कि जो live wire है वो high voltage पर है और grounded किस पर है जो neutral wire है वो ground के याड़ थिके voltage पर होता है ठीक है तो ये हमारी पहले सबसे simple concept ही इसको हमें clear करना था फिर इसके बाद इसमें एक तीसरा socket भी होता है ये socket जो होता है ये इसको कहते है earth wire या ये earthhing के लिए यूज होता है तो ये अपने आप में बड़ी important इसकी concept है कि ये तीन wire या तीन socket ऐसे क्यों होते है ठीक है अब इसमें जानते है तो लगवे इस तरह की setting हमारे पास हर जगा पर होती है ठीक है नहीं अब इसमें जो एक चीज और होती है मतलब इस अर्थिंग का रूल क्या है इस अर्थिंग का रूल ऐसा है पहले इसको समझते हैं कि जैसे आपने देखा होगे जो mobile के charger होते है या कई ऐसे उसमें दो ही socket होते है और किसी-किसी में कितने होते है ये तीन socket वाला होते है और किसी-किसी में ये पीटल वाले में cut भी होता है ये भी धियान रखना जो पीटल की बने होते हैं इसमें cutting भी होती है तो इसकी मेंन क्या है और आप देख रहे होंगे इसमें ये दो छोटे हैं और ये वाला जो अर्थिंग वाला होता बड़ा वाला की साइज में बड़ा होता है इसको समझते हैं क्या होता है ऐसी कंसेट तो सबोज कीजिए ये तो हमारी करेंट घर तक आगी अब माल लिया आपका सबोज कीजिए कि इन दोनों वायर से माल लो कोई जो भी घर में कोई इसी चीज़ ज्यादा पावर कंज्यूम करती है वो जूड़ी है माल लिया जैसे माइक्रोवेव ओवन है या कूलर है एसी है इस टाइप की चीज़े ज्यादा पावर को कंज्यूम करती है अब उसमें समझो आप कि माना यहां से यह वायर आए ठीक है न एक लाइव वायर आया ठीक और इसी तरह से एक ग्राउंड़ीड भी आया एक इसमें अर्थिंग भी होगी ठीक है न तो अर्थिंग का वायर एक अपना अलग होता है यह हमारा जैसे सपोज कीजिए ठीपिन हो गया ठीक लड लाइव वायर यहां जूड़ गया और यह इस पर आगया तो यह काम करेगा अब सपोज किजिए कि कभी इसी कारण से हाई वोल्टेज आ गई तो करेंट भी क्या होगी हाई होगी या किसका एक कारण और भी समझो कि अगर किसी वजह से माल लो कि इस वायर तो यह तीस्रा होताय होता अर्थिंग वाला यह क्या करता है कि जो इसतरे की कभी हाई वोल्टेज या हाई करेंट जया आती है या कहीं लियकेज होताः तो इस 기क कारेंट को इस भी दो चरह Québec को यह गृओंड में ले जाता मैं को ग ग्राउंड में ले जाने से व को अपको जैसे आपने इसको circuit में डाला ठीक है इस तरह जे फिर आपने निकाला तो ये दो छोटे तो ये पहले निकल जाएंगे ये बाद में निकलेगा तो इस तरह क्या होगा कि सब्सक्राइब कि जैसे ये प्रेस का ही माना वायर है तो जब इसको निकालेंगे अगर बाई देवी इसके अंदर कुछ लीकेज रह गया होगा तो जब फ्लास्ट में निकलेगा तो वह इसके थूँ यहां से ग्राउंड में चला जाएगा इसलिए यह थोड़ा सा बड़ा पनाया जाता है और सेम प्रोसेस जब आप डालेंगे तो वही चीज़े की जब डालते समें भी अगर कुछ इसके अंदर लीकेज रहा होगा पहले से तो वह भी चार्ज इसके थूँ अर्थ में चला जाएगा तो आपको शौक लगने का डर इसमें नहीं होगा अब बात आती है कि यहां के लिए मोबाइल के जो चार्जर होते हैं इन में यह दो ही पीन क्यों होते हैं वह इसलिए होते हैं क्योंकि यह बहुत कम वोल्टेज में काम करता है तो इसकित को अगर माना कोई जटका भी लग तो इसलिए इन में क्या होते हैं सिंपल दो ही पिंस होते हैं अब बात आती है कि इसमें जैसे कुछी किसी में क्या होते हैं कि यह जो होते हैं इन में कट भी होते हैं इसमें कट नहीं हैं तो स्टील वाले या ऐलुमिनियम के जो होते हैं उनमें कट नहीं होते हैं लेकिन ज तो इसके उपर अगर कट है और यलो इस color का नहीं है, brass के color cut तो इसके उपर naikroon के coating करे जाती है तो इसलिए वो इस color cut दिखता है तो जैसे यह, तो Aluminium यहीअ स्टील का होगा इसमें कट इसलिए नहीं होता क्योंकि पीम्हें क्या होता है पीतल बहुत अच्छा conductor होता है और मीनिंग चीज क्या होती है उसका melting point low होता है तो कारण क्या होता है कि अगर जब इसमे current आएगी ठीक है ना तो current आने से क्या होता है कहीं न कहीं यह wire गरम होता है तो गरम होने से अब चुकि पीतल का melting point काम है तो यह डर होता है कि अगर यह गरम होगा तो गरम होके फैल जाएगा और यह हो सकता है सॉकेट में ही चिपका रह जाए तो उसके चिपकने से क्या संभा होना है कि वहाँ पर आग भी लग सकती है इसलिए पीतल के अकसर कटवाले होते और बांके अलुमिनियम और बांके चीज़ों के वह कटवाले नहीं होते